विश्वर प्रसिद किदाना धाम की यात्रा ने नया किर्थिमान रुचा है तेहास में पहली बारी किदाना धाम पहचे अभी भी 10 दिन की यात्रा शिश बची हुई है में दूसरी और इन दिनों किदाना धाम में मौसम साफ हो गया है चटक धूप में केदाना धाम की बर्फीली पहाड़ी हैं सांदी की तरह सफीद चमक रही है आपको बता दे कुरूना महमारी के दूस साल बात विदिवाश शुरू हुई केदाना धाम की यात्रा ने नया खिर्तिमान रुचा है यात्रा के दिहास में पहली बार बंधवालाग से जाता यात्री पावकिदार के दर्शनों के लिए पहुंचे हैं यात्रियों के पहुंचने से जहां एक नया रकॉर्ड बना तो वहें इस्थानी लोगों को रुजकार के अफसर भी मिले जुसने कुरोना काल में हुए नुकसान की भरपाई कर दी मैं धाम में इन दिनों मौसम साफ है सुभा से शाम तक बावकिदार की नगरी में चटक धूख खिल रही है जुससे धाम की चारूं और पहाडियां च्वांदी के तरह चमक रही है नाम की पैदल और हेलिकॉप्टर यात्रा विदीवत संचालित हो रही है इसके साथी बावकिदार की दर्शनों के लिए यात्रियों की लंबी लाइन लग रही है जबकि संध्यकाली नार्थी के समय भी मंदिर परसर में खुब भीर जमा हो रही है जबलादिकारी महीर दिक्षिक ने कहा कुरोना काल के बाद यात्रियों के संख्या में वड़ोतरी होने की पहले से उम्मीद थी जिसके बाद पैदल यात्रा का रूट रख रखाओ पैदल मार्ग पर पानी की ववस्ता सापसफाई ववस्ता ग्रेन शेल्चर टोकन सिस्टम आती ववस्ता हैं दुरुस्त की गई है इसका ही परिणाम है कि रिकॉर्ड यात्री के दानात धाम पहुंच रहे हैं MKN News की तेस्क रखुड़